गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। वोकैबुलरी के पीडीएफ के लिए आप उससे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है एक्सटेंशन। एक्सटेंशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी चीज का विनाश हो जाना, समापन हो जाना या लुप्त हो जाना, उसे बोला जाता है extinction. If someone refers to the extinction of a way of life or type of activity, they mean that they that the way of life or activity stops existing. That is called extinction. अगला शब्द है सैल्वेज। सैल्वेज यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को किसी चीज में से बाहर निकालना, बचाव करना उसका, उबारना उसे उस चीज में से, उसे बोला जाता है salvage. The act of saving goods और property that were in danger of damage और destruction, that is called salvage. अगला शब्द है मीगर। मीगर यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है मात्रा में बहुत कम होना, अल्प मात्रा में होना, बहुत थोड़ी मात्रा में होना, या फिर हम बोल सकते हैं बहुत ज्यादा पतला या दुबला पतला होना, उसे बोला जाता है मीगर। डेफिशिएंट इन अमाउंट और क्वालिटी और extent, that is called meagre. Next word है एपरेंट। एपरेंट यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो हमें बिल्कुल रियलिटी लगे, जिसमें वास्तविकता लगे, परंतु वो वास्तव, वास्तव में वैसा ना हो, छलावा मात्र हो, दिखावा मात्र हो, उसे बोला जाता है apparent. That seems to be real और true but may not be, that is called apparent. Next word है क्लेमेंट। क्लेमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी वस्तु पर अपना दावा करने वाला, प्रबल दावेदार होना किसी चीज के लिए, उसको बोला जाता है claimant. A claimant is someone who asks to be given something which they think they are entitled to, that is called claimant. Next word है एविक्शन। एविक्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को बेदखल कर देना, किसी को निकालना किसी चीज में से, निष्कासन करना किसी का, उसे बोला जाता है eviction. Eviction is the act और process of officially forcing someone to leave a house और piece of land, that is called eviction. अगला शब्द है रिसर्जेंस। रिसर्जेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है।
इसका मतलब होता है किसी चीज़ का पुनरुत्थान करना, पुनर्जीवन देना, पुनर्जीवित करना, किसी को जीवन दान देना दोबारा से, उसे बोला जाता है resurgence. If there is a resurgence of an attitude और activity, it reappears and grows, that is called resurgence. और आज की vocabulary का अंतिम शब्द था एग्रावेट। एग्रावेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी कठिनाई को या किसी, किसी, किसी भी, किसी भी तरह की किसी समस्या को और ज़्यादा बढ़ा देना, बद से बदतर बना देना, उसको बिगाड़ देना, अधिक गंभीर बना देना, उसे बोला जाता है इंग्लिश में aggravate. To make something worse और more serious, that is called aggravate. तो ये आज की vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, आपने वीडियो से कुछ सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.